Hello and welcome friends. तो जब भी इस तरह का कुछ सवाल आए, जैसे ये एक टेबल बनी हुई है हमारे पास, देख सकते हैं इसको, ये हमारी टेबल है और इसके लिए हमने एक क्वेरी बनाई है। क्वेरी कुछ इस तरीके से बनाई है, ये देख सकते हैं ये क्वेरी किस प्रकार से बनाई है। टेबल हमने बनाया है पहले और उस टेबल का नाम रखा है प्रोडक्ट, यानी प्रोडक्ट नाम की टेबल है जिसमें दो फील्ड हमने डाले हैं, एक का डेटा टाइप टेक्स्ट रखा है, दूसरे का करेंसी रखा है, ठीक है। और इसको रन करवा दिया है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर रन का बटन आएगा तो यहाँ से आप रन करवा देंगे। ऑलरेडी ये रन हो चुका है, तो यहाँ पर देखिए ये रिजल्ट इस तरीके का आया हुआ है, ठीक है। अब ये एसक्यूएल में इस तरह की क्वेरी अगर आपको बनानी है तो ये इस तरीके से बन जाएगी। लेकिन सवाल क्या पूछा जाता है कि इस क्वेरी को जो आपने बनाया या फिर ये जो टेबल बनी हुई है इसको सेलेक्ट करना है पूरे टेबल को एक बार में। ऐसा नहीं है कि किसी दो या तीन रिकॉर्ड को सेलेक्ट करना है, पूरे टेबल को एक बार में सेलेक्ट करना है। तो पहले हम इसको सेव कर लेते हैं और सेव करके इसको क्लोज कर देते हैं। क्लोज कर दिया। अब पूरे टेबल को एक बार में सेलेक्ट करने के लिए क्या क्वेरी लिखेंगे, तो देख लीजिए टेबल किस नाम से बनी हुई है, प्रोडक्ट के नाम से बनी हुई है। तो क्रिएट पे चलते हैं और आ जाते हैं सीधा कहां, क्वेरी डिजाइन पर। क्वेरी डिजाइन पे आने के बाद इसको यहां से ऑफ कर देना है, क्लोज कर देना है। क्लोज कर दिया, एसक्यूएल पर क्लिक कर दीजिए। अब यहां पर आ रहा है सेलेक्ट, कहां से सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट फ्रॉम टेबल का नाम क्या है, जो भी टेबल का नाम है वो टेबल का नाम हमें देना है। तो यहां पर प्रोडक्ट नाम से टेबल है तो यहां पे प्रोडक्ट मैंने लिख दिया, ठीक है। लेकिन ये इस तरीके से आएगा नहीं, ठीक है। यहां पर हमें एक देना होगा एस्टेरिस्क सिंबल। अगर मैं सेलेक्ट फ्रॉम प्रोडक्ट दे देता हूं तो ये हमारी क्वेरी रन नहीं होगी। यहाँ पे टर्मिनेशन दिया, देखिए यहाँ पे ये क्वेरी चलेगी नहीं, देखिए ये प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। तो यहां पर हमें करना क्या होगा, यहां पर एक एस्टेरिस्क सिंबल हमें लगाना होगा। किस तरीके से लगाना होगा, ये कुछ इस तरीके से, सेलेक्ट फ्रॉम प्रोडक्ट। अब देखिए अब ये क्वेरी रन हो जाएगी। यहां से इसको टर्मिनेट कर देता हूं और यहां से अब तो ये देखिए ये क्वेरी रन हो गई और एक बार में सारा रिकॉर्ड फेच हो गया। तो जब भी आपसे, खासतौर पे ये इंटरमीडिएट वालों के लिए है और ज्यादातर ये पूछा जाता है कि कौन सी क्वेरी हम लगाएंगे तो हमें पूरा टेबल सिलेक्शन में आ जाएगा, मेरा पूरा टेबल जो है सिलेक्शन में आ जाएगा। तो ये वो क्वेरी है जिसकी मदद से आप पूरा टेबल सिलेक्शन में ले सकते हैं। सेलेक्ट लिख करके एस्टेरिस्क सिंबल लगाइएगा, फिर यहां पर फ्रॉम लिखिएगा और फिर टेबल का नाम दे दीजिएगा। तो जो भी टेबल का नाम है वो आप देंगे तो वो टेबल सिलेक्शन में आ जाएगी। ओके, I hope कि ये बात समझ में आ गई होगी। Okay, so thank you for watching this video.